अब Venn डायग्राम कोई अलग चीज थोड़ी है। Venn डायग्राम लोग देखते ही घबरा जाते हैं पेपर में कि भैया ये क्या आ गया, ये गोले गोले से क्या बन गए। तो Venn डायग्राम कोई अलग चीज थोड़ी है। अभी जैसे देखो काऊ, क्या है ये? काऊ। दूसरा क्या है भैया? डॉग। क्या है ये? डॉग। तीसरा क्या है? हॉर्स, हॉर्स। तो Venn डायग्राम होता क्या है पहले समझ लो मेरी बात को। Venn डायग्राम कुछ भी ना होते, गोले गोले से वो है, सर्कल से वो है, और इनमें ना कैटेगरी होती है। अब इस सर्कल को नाम देते हैं कुछ भी, जैसे इस सर्कल को नाम दे दिया काउ, इसको दे दिया डॉग, इसको दे दिया हॉर्स। अब बताओ, अब आपने प्रैक्टिकली सोचना है, यहाँ पे दिमाग लगाना है, ठीक। अब से पहले हमने कभी कहीं कोई दिमाग नहीं लगाया, लेकिन यहाँ पे दिमाग लगाना है कि भैया काउ डॉग हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। अगर हो सकता तो हम जोड़ देते, ले भाई दोनों मिल गए, ठीक है। तो ये बात समझ में आई? हाँ। और हॉर्स, ये तीनों अलग हैं कि नहीं, एक दूसरे से अलग हैं कि नहीं? है, ठीक है, तीनों अलग हैं, इसीलिए तीनों को अलग हमने लिखा है, कोई एक दूसरे से मिक्स नहीं हो सकता। लेकिन क्या ये सबके सब एनिमल्स हैं? तो ठीक है, एनिमल का सर्कल कैसे बनेगा? ये बड़ा सा गोला, बस ये क्या है? सारे के सारे एनिमल। तो अगर हमें Venn डायग्राम बनाने को दिया जाए तो वो सिर्फ क्या लिखेगा पता है? वो लिखेगा animal comma cow comma dog comma horse. तो बोलेगा कि भैया इसका Venn डायग्राम बनाओ। तो Venn डायग्राम आप कैसे बनाएंगे? काउ, डॉग और हॉर्स तीनों अलग, क्योंकि तीनों सच में ही अलग होते हैं, ठीक है। लेकिन सारे के सारे क्या होते हैं? पशु होते हैं, एनिमल होते हैं। तो ये सारे के सारे इस बड़े गोले में आ जाएंगे और इस बड़े गोले का नाम है एनिमल। तो हमको ये वाला सेलेक्ट कर लेना है, जहां भी ऐसा सर्कल बनाया, बनाया हुआ दिखाई देगा उसको हम कर लेंगे टिक, ठीक, ऐसे खत्म बात। चलिए तो इसी प्रकार से और बता देते हैं, मैमल्स का दे दिया, ठीक है, मैमल दे दिया। तो मैमल कौन से होते हैं भाई? मैमल का अर्थ आपको पता होना चाहिए बस। मैमल वो होते हैं जो दुधारू पशु होते हैं, ठीक है, हाँ वो होते हैं मैमल्स की जो बच्चों को जन्म देते हैं। बच्चों को तो सारे जन्म देते हैं। मैमल कौन से होते हैं? हैं?
जो बच्चों को दूध पिलाते
जो बच्चों को दूध पिलाते हैं, है ना, वही तो। हाँ तो भैया मैमल्स, तो दूध देते होंगे तभी दूध पिलाते होंगे, नहीं? मैं तो सही कह रहा था इसका मतलब। तो भैया देखो, अब इसमें कह रहा है काऊ, हॉर्स, ठीक है, चकचुंदर का ना पता मुझे। <laughs> तो काऊ और हॉर्स ये दोनों अलग हैं कि नहीं बताओ? काऊ और हॉर्स अलग हैं कि नहीं है? लेकिन दोनों के दोनों मैमल हैं कि नहीं है भाई बताओ? दूध पिलाते हैं ये, हॉर्स का मैंने देखा नहीं है वैसे, लेकिन काऊ का तो पता है, ठीक है। तो कुल मिला के मैमल तो है। <laughs> चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अगला है cow mammals and animal kingdom. Cow mammals and animal kingdom, ठीक है, एनिमल किंगडम। तो यहाँ पे आपको मेल फीमेल पे नहीं जाना है, यहाँ पे हॉर्स लिखा हुआ है तो इसका मतलब नहीं है, है ना। मैमल का मतलब होता है कि दूध आ, मतलब पीते हैं जिनके बच्चे, तो भैया हॉर्स के बच्चे जब छोटा होता होगा तो वो घोड़ी का दूध पीता है, ठीक है। तो अब आ जाइए cow mammals and animal kingdom, इन तीनों में रिलेशन बताइए जल्दी से, ठीक है। तो मैं तीन चार डायग्राम बना देता हूँ, फिर आप बता देना कि कौन सा है, ठीक है। मैं कह दूं कि ये है काऊ, ये क्या है काऊ। फिर मैं कह दूं कि ये है मैमल, ठीक है। अगला मैं कह दूं कि ये तीनों आते हैं, दोनों के दोनों आते हैं एनिमल किंगडम में, ठीक है। एक ये हो गया। अब मैं कह दूं कि कुछ है काऊ, इनमें से कुछ है मैमल, यानी कि काऊ मैमल, और ये दोनों के दोनों किस में आते हैं, एनिमल किंगडम में ए। तो ये हो गया आपका ऑप्शन वन, ठीक है। ये हो गया आपका ऑप्शन टू, और ऑप्शन थ्री है भाई, ये है काऊ, ये है मैमल्स, ठीक है, और ये है आपके एनिमल्स। तो काऊ मैमल एनिमल, जल्दी बता देंगे। एनिमल माने एनिमल किंगडम, ठीक है। तो जल्दी से बताइए जवाब, ए बी या सी, माने कि पहला दूसरा या तीसरा। हम्म, एनी जी, कविता जी, कविता जी, गीता जी, तीन लोगों का जवाब आ गया है, लेकिन बाकी लोग क्या सो रहे हैं। जल्दी से जागिए, उठो देश के वीर जवानों। सतीश जी, एनिमल कहते हैं पशु को, मैमल कहते हैं किसको कहते हैं? मैमल मैमल मैमल, ध्यान आ जा। चलो, काऊ तो गाय को कहते ही हैं, मैमल को भी कुछ कहते हैं, मेरे को ध्यान नहीं आ रहा हिंदी में क्या बोलते हैं मैमल को। हाँ कोई बता दे हिंदी में क्या कहते हैं? स्तनधारी कहते होंगे, है ना? हाँ स्तनधारी, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। तो सबका जवाब आ रहा है ए, लेकिन अनुप्रिया पांडे जी और निकिता जी का जवाब आ रहा है सी। तो जी देख लो, अभी तो हमने बताया, क्या बताया कि काऊ क्या होती है भैया? मैमल होती है। ये अभी तो बताया था, कितनी देर हुई है? आधे मिनट भी ना हुई। इसका मतलब क्या है कि ये है काऊ, ठीक, इसमें हॉर्स हटा दिया हमने, कोई बात नहीं, हॉर्स को यहाँ पे हटा दें तो ये मैमल थे ही। तो भैया ये डायग्राम तो पहले से बना हुआ है, तो ये तो वैलिड रहेगा ही रहेगा, सी अंदर एम बाहर, ये तो आएगा ही आएगा। तो एक ही ऑप्शन बचता है आपके पास, पहला। और इसमें सोचने वाली बात क्या है, दिमाग लगाने वाली बात क्या है, वो बता देता हूं। जब भी ऐसा कोई प्रश्न आए तो देखना है कि बड़ा कौन सा है, छोटा कौन सा है। भैया काऊ, काऊ मैमल है कि नहीं? काऊ के स्तन होते हैं कि नहीं होते, बताओ? स्तनधारी है कि नहीं है? ठीक है, तो ऐसे ही अब जितने भी मैमल्स हैं, जितने भी स्तनधारी जीव हैं, क्या सारे के सारे पशु नहीं है, एनिमल नहीं है? या आपने चिड़िया के भी स्तन देखे हैं? चिड़िया को बच्चों को दूध पिलाते हुए देखा है? बताओ, नहीं देखा ना? दाना खाते हैं वो तो बचपन से ही दाना वाना खाना शुरू कर देते हैं, है नहीं? हाँ, तो देख लो भाई, काऊ, सारी काऊ क्या हैं? मैमल्स हैं। और जितने भी मैमल्स हैं वो सारे के सारे क्या हैं? पशु हैं। कोई भी बर्ड जो है मैमल नहीं है। ठीक है, तो ये रहा आपका जवाब। बात समझ में आई कि नहीं आई? समझ गए? हाँ, इंटरसेक्ट कहाँ करना है वो थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है।